ये हैं जाने माने फिल्मकार Vivek Sharma, जिन्होंने Bhoothnath जैसी फिल्मों का निर्देशन किया है और वो आने वाले दिनों में छत्तीसगढ़ी मूवी का निर्देशन करने वाले हैं, जिसका नाम मोर पैसा कती गए रखा है। यह फिल्म पूरी Comedy रहेगी। अपनी जिंदगी के बारे में बताते हुए Vivek Sharma ने बताया कि वो उन्नीस सौ बयानवे तिरानवे में जबलपुर से मुंबई गए, जहां पाँच से छह साल स्ट्रगल करने के बाद फिल्म इंडस्ट्री में किसी तरह काम मिला। इनकी हिंदी अच्छी होने के कारण इनकी दोस्ती महेश भट्ट और शाहरुख Khan जैसे कलाकारों से हो गई, जहां शाहरुख नसीरुद्दीन के साथ काम करने का मौका मिला। वहीं भट्ट कैंप में बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर का काम भी मिल गया।
मैंने एम एस सी किया फ़िज़िक्स में और मैं अपने ब्रांच, कंप्यूटर ब्रांच में मेरे सबसे ज़्यादा मार्क्स थे। मेरे तो पिता चाहते थे कि मैं आई ए एस ऑफिसर बनूं, मगर बचपन से मेरे अंदर एक कहानी बनाने का या फिल्म बनाने का मादा था। तो मैं बानवे में ढाई सौ रुपये लेके बॉम्बे गया। उस समय उसका नाम बॉम्बे था, आज मुंबई है। और वहाँ जाके मुझे सड़कों पे सोना पड़ा, डिवाइडर पे सोना पड़ा, पाइपलाइन में सोना पड़ा, वॉचमैन लोग के कैबिन में सोया मैं। दो दो तीन तीन दिन मुझे खाना नहीं मिलता था। कुछ लोगों ने अपने घर में जगह दी, कुछ लोगों ने घर से निकाल दिया। कुछ मेरे अपने खुद के रिलेटिव्स लोगों के वहाँ फ्लैट थे, मगर उन लोगों ने मेरी कभी मदद नहीं की। कई बार दोस्त बुला लेते थे कि चल आज रात को तू मेरे यहाँ रुक जा, मैं रात को जाता था, वो दरवाज़ा नहीं खोलते थे, तो मुझे कई बार रात को कॉरिडोर में रात गुजारनी पड़ती थी। सपोज़ मैं दिनेश भाई के यहाँ हूँ और दरवाज़ा बंद हो और मेरे पास रास्ता नहीं है जाने का, और मैं दरवाजे में ही टिक के रात गुजारता था। मगर मेरी ज़िद थी फिल्म मेकर बनने की, मेरी अपनी खुद की डिज़ायर थी, तो मैं अपने मैंने अपने घर से इतना सपोर्ट भी नहीं लिया। मेरे फादर सुपरिंटेंडेंट थे सेंट्रल एक्साइज के, मैं श्री बी एल शर्मा, जिनकी अभी डेथ हो गई नाइन्टी फाइव में, और मेरी सिस्टर, मेरी माँ, इन सब लोगों ने मेरे संघर्ष में बहुत सपोर्ट किया, मगर मैंने घर से पैसे नहीं मंगाए। और धीरे धीरे करके जब मैं वहाँ गया तो एक अलग दुनिया मिली मुझको। सब लोग इंग्लिश में बात कर रहे थे, पूरे सबके पहनावे अलग थे, हम लोग हिंदी बेल्ट से निकले हुए लोग। मगर मुझे इस बात का गर्व है कि मुझे मेरा अस्तित्व बना इसलिए कि मेरी हिंदी अच्छी थी। लिखने की बात हो या सीन कॉपी करने की बात हो या नसीर भाई के साथ सीन स्टेज करना हो या परेश रावल के साथ या किसी एक्टर के साथ, तब मेरी बारी आती थी, तब वो लोगों को मैं याद आता था। और वहाँ से मेरी तकरीबन सारे एक्टर्स के साथ अच्छी दोस्ती बनी। और धीरे धीरे काम सीखते सीखते मुझे समझ में आया कि जो मैं कहानियाँ लिखता हूँ उसको मैं बड़े पर्दे पे किस तरीके से ढाल सकता हूँ। और वो धीरे धीरे जब एक बार कॉन्फिडेंस गेन होता गया, शाहरुख की कंपनी ज्वाइन की, शाहरुख के साथ बहुत लंबा टाइम काम किया, जूही जी के साथ लंबा टाइम काम किया, फिर एक कॉन्फिडेंस आ गया, फिर लगा हाँ अब मैं मैदान में उतर सकता हूँ, अब फिल्म बना सकता हूँ। फिर मैंने Bhoothnath बनाई। मैं एज ए फिल्म मेकर मैं छत्तीसगढ़, वहाँ की लोकेशन, वहाँ के यूथ को मैं उभारूँ, वहाँ की लोकेशंस को उभारूँ, वहाँ की संस्कृति को उभारूँ और मेरी अपनी तरफ से उनको मैं कंट्रीब्यूट करूँ, उनको बताऊँ कि आपका स्टेट कितना खूबसूरत है, आपको कहीं और भटकने की ज़रूरत नहीं है, आपको यहीं इसी को मेंटेन करना, आपको टूरिज़्म बहुत अच्छा मिलेगा। तो अगर मैं इस फिल्म के ज़रिए कर पाया तो अब मेरा सौभाग्य होगा। वो Cinema वालों ने इसमें समाज में बहुत कई प्रकार की बुरी चीज़ों को डाल दिया है। मेरी फिल्मों में कभी नहीं होगा। मेरी फिल्म में आइटम सॉन्ग, अश्लीलता, डबल मीनिंग डायलॉग, ये सब कभी नहीं होंगे। और मेरी कोशिश, जैसे मैंने Bhoothnath भी बनाई थी, उसमें भी मैंने श्राद्ध और माँ मतलब पिता और बेटे का इमोशन, बच्चे और भूत का इमोशन उस तरीके से डाला था। तो आगे भी मेरी वही कोशिश चलती रहेगी।
काफ़ी सालों तक महेश भट्ट के असिस्टेंट बनने के बाद विवेक ने खुद फिल्म डायरेक्ट की Bhoothnath, जिसमें Amitabh Bachchan, शाहरुख Khan, जूही चावला को बतौर एक्टर कास्ट किया। फिल्म काफ़ी हिट साबित हुई, जिसके बाद अब विवेक एक ही फिल्म को बारह अलग अलग भाषाओं में निर्देशित करने वाले हैं। छत्तीसगढ़ में इस फिल्म का काम अगस्त सितंबर तक शुरू करने की बात कही।
मैं एक फिल्म बना रहा हूँ जो हिंदुस्तान की ग्यारह बारह भाषाओं में बना रहा हूँ। एक इतिहास रच रहा हूँ as a film maker. Chhattisgarh से तो मेरा पुराना लगाव है। एक्चुअली छत्तीसगढ़ तो पहले एम पी में ही था, एज इन सारे मध्य प्रदेश का ही तो एक टुकड़ा हिस्सा है। मैं जबलपुर से हूँ, मध्य प्रदेश से हूँ। तो मेरी कोशिश है कि मैं अपने स्टेट छत्तीसगढ़ को काफ़ी ऊंचाई तक Cinema के ज़रिए लेके जाऊँ। यहाँ के लोकेशंस, यहाँ के कल्चर, यहाँ के वैल्यू, यहाँ के यूथ, यहाँ की प्रॉब्लम्स, यहाँ के प्लस पॉइंट, नेगेटिव पॉइंट। तो मैं एक इस फिल्म को, जिसका नाम है मेरे पैसे कहाँ हैं, उस फिल्म को मैं ग्यारह बारह भाषाओं में बना रहा हूँ। क्या बोलेंगे उसको छत्तीसगढ़ में, क्या मोर पैसा कति है। और कैसे एक बस्ती की गरीब लड़की जिसने कभी सोचा नहीं था, उसकी कैसे शादी हो जाती है फिल्म में। तो एक बड़ा अच्छा पॉजिटिव एंड है फिल्म का। तो मेरे पैसे कहाँ हैं से मैं वही दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ज़िंदगी की लड़ाई पैसा है, बहुत बड़ी लड़ाई पैसा है कि अगर आपके पास, हमारे पास पैसे नहीं हैं तो हम दो दो रुपए के लिए क्या क्या करते हैं। तो एक एक हंसी मजाक के थ्रू मैं एक मैसेज भी देने की कोशिश कर रहा हूँ।
छत्तीसगढ़ में इस तरह के फिल्मकार के आने से जरूर ही छत्तीसगढ़ की संस्कृति की पहचान सारी दुनिया थिएटर में देखेगी। अब देखना ये होगा कि ये फिल्म कब तक पर्दे पर आती है। कैमरामैन राहुल श्रीवास्तव के साथ श्रीकांत प्रजापति, सिटी न्यूज़, बिलासपुर।